हेलो दोस्तों, ना आज हम बनाएंगे पूरी, ना कचौरी, ना पराठा। आज का नाश्ता इंस्टेंट बनने वाला है। जब कभी भी मुझे कुछ हल्का सा बनाने का मन होता है तो इस नाश्ते को मैं ज़रूर ट्राई करती हूँ। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए हम सूजी का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो पसंद आया अगर आप लोग को तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पे इस नाश्ते को बनाने के लिए एक बाउल में हमें एक कप सूजी ले लेना है। सूजी में हमें पानी डाल देना है। पानी इतना डालना है कि सूजी अच्छे से इसमें मतलब कि डूब जाए, मतलब कि अच्छे से गीला हो जाए, इतना हमें इसमें पानी डाल देना है और इसको अच्छे से रख देना है सेट होने के लिए, ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल जाए। सूजी को हमें ऐसे छोड़ देना है। अगर टाइम नहीं है तो पाँच मिनट भी इनफ है इसके लिए, और टाइम है तो आप इसे थोड़ा देर और रख सकते हैं। अब इसको हम साइड में रख देंगे और एक बाउल में दूसरे बर्तन में हम दो Uble huye aloo को ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे, या तो आप लोग हाथों से भी इसे मैश कर सकते हो, लेकिन इसमें बड़े गुठली और गांठ नहीं रहने चाहिए। अब यहाँ पे हम डालेंगे दो हरी मिर्ची बारीक चॉप करके, एक प्याज को बारीक काट लेना है, उसको हम डालेंगे। तो ये सारे चीज़ डाल के अब हमें स्पाइसेस के लिए इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच मिर्ची पाउडर और आधी चम्मच हम यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। और उसके बाद हम थोड़ी सी डालेंगे चिली फ्लेक्स, कुटी हुई जो लाल मिर्च होती है वो, ये बिल्कुल भी तीखा नहीं है। उसके बाद हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और इन सारे चीज़ों को अच्छे से आलू में मिक्स कर लेंगे ताकि सभी मसाले जो है बढ़िया से मिक्स हो जाए। मैं बहुत ही बढ़िया से इसे मिला लेना है। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हटा देंगे और जो हमने सूजी को भिगो के रखा था, ये सूजी जो है अच्छे से फूल चुका है। इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो सारा ऑब्जर्व कर लिया है सूजी ने। और अब इसमें हम डालेंगे आलू का मिश्रण जो हमने बनाया था, तो इसे डाल देंगे और डालने के बाद इसको दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी हमें पानी इसमें नहीं डालना है, बाद में हमें ज़रूरत महसूस होगी तो हम पानी इसमें डालेंगे। अभी तो सबसे पहले हम मिक्स कर ले रहे हैं, उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी पानी डालेंगे, फिर इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद फिर अगर डालना होगा तो हम डाल देंगे, नहीं तो ऐसे ही हम इस नाश्ते को बनाएंगे। ऐसे इसको मिक्स करना है ताकि सूजी और आलू का जो मिश्रण है वो दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से एक दूसरे में मेल्ट हो जाए, मिल जाए। अब इसको हमें साइड में रख देना। अब नहीं लग रहा है कि हम इसमें पानी और ऐड करें, तो इसी तरीके से हम इस नाश्ते को बनाएंगे। तो अब गैस चूल्हे पे हमें फ्राई पैन में तेल डाल देना है। तेल अच्छा सा गर्म हो जाए, इसको मीडियम फ्लेम पे कर देना है या लो फ्लेम पे अभी कर देंगे। और एक एक चम्मच इस नाश्ते में से हमें इसमें कढ़ाई में फ्राई पैन में डालते जाना है और सेट कर लेंगे किनारे से इसको, ताकि बढ़िया से ये नाश्ता जो है अच्छे से सेट हो जाए, ताकि हमारा नाश्ता जो है देखने में भी अच्छा दिखे, काफ़ी सुंदर दिखे।
और इसको थोड़ा सा पतला ही रखना है, ज़्यादा मोटा हमें इसको नहीं करना है, पतला ही करके हम इस नाश्ते को बनाएंगे। अब इसको हम छोड़ देते हैं पकने के लिए मीडियम फ्लेम पे। इसका फ्लेम जो है वो थोड़ा सा कम ही करना है क्योंकि अच्छे से इसको पकाना है। हाई फ्लेम करेंगे तो हमारा नाश्ता जो है बहुत ही जल्दी जल जाएगा और अंदर तक नहीं पक पाएगा। तो मीडियम या लो फ्लेम करके इसको अच्छे से पकाएंगे और एक तरफ होने के बाद इसको दूसरी तरफ हमें पलट देना है। और इसी तरीके से उलटते पुलटते हुए दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी सा फ्राई कर लेना है ताकि हमारा नाश्ता जो है वो बढ़िया से फ्राई हो जाए। और यहाँ पे देखिए कितना सुंदर सा कलर आ चुका है, आप लोग देख लीजिए दोनों तरफ से ये बहुत ही बढ़िया से पक चुका है। अब इसको फिर से एक बार और पलट दे रहे हैं ताकि दूसरी तरफ भी अच्छे से फ्राई हो जाए, क्रिस्पी सा इसका जो कलर है वो अच्छे से चेंज हो जाए। अब यहाँ पे इसको हम अब निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी सा फ्राई हो चुका है और बहुत ही कुरकुरा ये नाश्ता बन के तैयार होता है। तो आप लोग भी इस तरीके से एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को भी ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। जब कभी भी कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से प्यारी सी रिक्वेस्ट है, आप लोगों को अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।